दोस्तों, आज मैं आपके साथ में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार नाश्ते की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। खाने में मज़ेदार और बहुत ही ज़्यादा कुरकुरे बनते हैं और यकीन मानिए ये नाश्ता बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो चलिए देर किस बात की है, बनाना हम शुरू करते हैं। नाश्ते को बनाने के लिए यहाँ मैंने उबले हुए आलू लिए हैं। यहाँ पर मैंने दो आलूओं को उबाल लिया था और इसे मैंने मैश कर लिया है। तो चलिए इसमें हम डालते हैं हरी मिर्च। यहाँ पर मैंने दो से तीन हरी मिर्च काट के डाल दी है। नाश्ते को बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनाने के लिए अमचूर पाउडर डाल देंगे एक चम्मच और लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे आधा चम्मच। साथ में थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक यहाँ मैं आधा चम्मच डाल दे रही हूँ और ढेर सारा हरा धनिया काट के डाल देंगे। अदरक का पेस्ट डाल देंगे आधा चम्मच। यहाँ पर आलूओं के साथ में सभी मसालों को अच्छे से मिला लेंगे। आप इस आलू मसाले में चाट मसाला या तो फिर गरम मसाला भी मिला सकते हैं। तो अब हम इसे एक तरफ रख देंगे। इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने यहाँ पाव लिया है और अगर आपके पास में ब्रेड है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। मेरे फ्रिज में पाव रखा हुआ था तो मैं यहाँ पर नाश्ता बनाने के लिए पाव का यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ हमें करना क्या है, जार लेंगे और पाव के छोटे-छोटे टुकड़े करके हम जार के अंदर डालते जाएंगे। तो चलिए हम इसे मिक्सर में पीस लेते हैं। ब्रेड डालने से क्या होगा ना, बाइंडिंग बहुत ही अच्छी आती है। तो ये देखिए ब्रेड क्रम्ब बन के तैयार हो गया है। तो इस ब्रेड क्रम्ब को हम डालेंगे आलू मसाले के अंदर। इससे क्या होगा ना, नाश्ते का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। तो चलिए हम आलू के साथ में ब्रेड क्रम्ब को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ब्रेड डालने से क्या होगा ना, नाश्ता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इस तरह से हथेलियों पे लेके बॉल बना लेंगे और इस तरह से हम दबा देंगे। तो ये देखिए टिक्कियों का शेप बनके तैयार हो गया है। तो बस इस तरह से हमें सारी टिक्कियाँ बनाकर तैयार कर लेना है। तो अब हम इन टिक्कियों को एक तरफ रख देते हैं, इसका यूज़ हम बाद में करेंगे। यहाँ पर हम सबसे पहले नाश्ते के लिए घोल बनाएंगे। तो मैंने दो कच्चे आलू लिए हैं और इसे मैंने छील लिया है। तो अब हम इन आलूओं को कद्दूकस करेंगे। मैं यहाँ पर आलू को कद्दूकस कर ले रही हूँ। जब भी कोई नाश्ता बनाते हैं और उसमें कच्चे आलू का यूज़ करते हैं ना, तो नाश्ता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी बनता है। मैंने यहाँ आलू को कद्दूकस कर लिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे गेहूं का आटा। यहाँ पर मैं गेहूं का आटा वन फोर्थ कप ले रही हूँ। आप यहाँ पर गेहूं के आटे की जगह चावल के आटे का भी यूज़ कर सकते हैं। चिली फ्लेक्स डाल देंगे एक चम्मच और थोड़ा सा नमक डाल देंगे और ढेर सारा हरा धनिया काट के डाल देंगे। यहाँ पर सभी को अच्छे से मिला लेना है। तो चलिए हम इसका घोल तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे और मिलाते जाएंगे। हमें यहाँ पर घोल ना ज़्यादा पतला बनाना है और ना ज़्यादा गाढ़ा बनाना है। यहाँ पर घोल मुझे ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है तो मैं इसमें और पानी मिला दे रही हूँ।
तो बस पानी डालकर हमें इस तरह से घोल तैयार कर लेना है। तो लगभग मैंने यहाँ पर आधा कप पानी डाला है। तो बस इस तरह से घोल होना चाहिए। तो ये देखिए अब हम क्या करेंगे, टिक्की लेंगे और घोल के अंदर इस तरह से हम डिप कर लेंगे और डिप करने के बाद में हम इसे तेल के अंदर डाल देंगे। पैन के अंदर मैंने तेल पहले से गर्म होने रख दिया था। तो बस एक एक करके सभी टिक्कियाँ तेल के अंदर डालते जाना है। बीच बीच में यहाँ पर टिक्कियों को पलटते रहेंगे ताकि सभी तरफ से अच्छे से टिक्कियाँ फ्राई हो जाए। एक बात ध्यान रखना है कि टिक्कियों को फ्राई करते टाइम लो मीडियम ही फ्लेम रखना है, यानी ज़्यादा आंच पर हमें इसे फ्राई नहीं करना है। तो यहाँ पर टिक्कियों को बीच-बीच में इस तरह से पलटते रहेंगे। जब तक कलर चेंज नहीं हो जाता है ना, तब तक हमें इसे फ्राई करना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं टिक्कियों का कलर चेंज हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, टिक्कियों को हम एक एक करके तेल में से निकाल लेंगे। इस नाश्ते को बनाने के लिए बिल्कुल सिंपल बेसिक मसालों का यूज़ किया है, जो नॉर्मली हमारे घर में हमेशा रहते हैं। तो चलिए गर्मा-गर्म हम इसे सर्व करते हैं। आप इस नाश्ते को हरी चटनी के साथ या तो फिर सॉस के साथ में इंजॉय करें। इस नाश्ते को आप बच्चों के लंच बॉक्स में भी रख सकते हैं। बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। एक बार घर में ज़रूर बनाएं और मुझे कमेंट करके बताएं कैसा बना है। तो अगली मुलाकात होगी नई रेसिपी के साथ।